नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है investment with CA Amanpreet Singh. तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी कुछ गलतियाँ बताऊँगा जो कि लोग अक्सर Investment में करते हैं। Investment करते वक्त हमें क्या चीज़ का ध्यान रखना है, कब पैसा लगाना है, कब निकालना है, ये बहुत ही एक अच्छा आर्ट है और जो आदमी इस आर्ट को सीख लेता है वही इस मार्केट में पैसा बना पाता है। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि क्या हम गलतियाँ करते हैं, कब पैसा लगाना चाहिए, कब पैसा निकालना चाहिए, विद एग्जाम्पल बताऊँगा। हालाँकि बहुत से लोगों को इस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होता है और उनको ये चीज़ बकवास लगती है, लेकिन फ्रेंड्स अगर हम एक बार ये चीज़ सीख लेंगे तो उसके बाद में मेरे ख्याल से हम ऐसी गलतियाँ कभी नहीं करेंगे। पहले मैं बताऊँगा कुछ एग्जाम्पल के साथ कि भी कब पैसा लगाना चाहिए और कब पैसा निकाल लेना चाहिए। दोस्तों कुछ मैं आपको एग्जाम्पल्स दूँगा। सबसे पहला एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ adani एंटरप्राइजेस। अब आप ये चीज़ देखिए, ये adani एंटरप्राइजेस का पिछले पाँच साल का चार्ट है, 2017 से लेके 2023 तक का। इस चार्ट में आप ये देख सकते हो कि जो शेयर था ये क्या है, 2020, 2020 में ये शेयर पचास रुपए का था। पचास रुपए से ये शेयर जो है ये चार हजार दो सौ रुपए का हो गया। तो क्या इसमें वर्थ थी और क्या यहाँ पे क्या हमें पैसा लगाना चाहिए था? ये चीज मैं आपको बताऊँगा कैसे हम ये जान सकते हैं कि जो कंपनी की प्राइस है वो रीजनेबल है, क्या इसमें वैल्यू है। फिर आप देखिए कि जब इस स्टॉक में करेक्शन शुरू हुआ तो ये दो एक महीने में ही ये हजार रुपए पे आ गया, मतलब लगभग 75% करेक्ट हो गया। तो दोस्तों मैं आपको ऐसी बहुत सारी एग्जांपल्स दूँगा जहाँ पे कि इन्वेस्टर्स ने गलती करी और बड़े लोगों ने पैसा बनाया और रिटेल इन्वेस्टर ने पैसा गवाया। अब मैं एग्जाम्पल के साथ बताता हूं आपको। अब ये देखिए adani एंटरप्राइजेस, फ्रेंड्स ये देखिए इसके अंदर इसका पांच साल का ये प्राइस का चार्ट है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो। अब मैं आपको बताऊँगा इसका पीई रेशो। तो दोस्तों INVEST करते वक्त हमें एक चीज का बहुत ध्यान रखना है। इसकी जो नॉर्मल पीई थी आप देख सकते हो ये 12, 13, 20, 22, 25, 26, ठीक है, ये इसकी एवरेज पीई थी। जब ये अपनी एवरेज पीई से नीचे गिरा, ये 11 पे आ गई, यहाँ पे ये रीजनेबल था। अगर आपको लेना था तो उसको इस रेट पे लेना था, मतलब एवरेज पीई से, एवरेज इसकी पीई 15, 16, 20, 22, 25 रहती है। तो जब ये 11 की पीई पे आया तो यहाँ पे बाय करना था। उसके बाद में क्या होता है, पीई का एक्सपेंशन होता है, जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे पीई रेशियो बढ़ेगा। तो आप इसकी एवरेज पीई 20 है और जब आप देखोगे इसकी पीई 427 हो गई, तो क्या ये कंपनी की इतनी वैल्यू थी कि ये 427 की पीई पे इसमें पैसा लगाया जाए? तो बिल्कुल नहीं। जिस भी बंदे ने पैसा लगाया उसको यहाँ पे लगाना चाहिए था। याद रखिए, जो भी शेयर अपनी पीछे की पी एवरेज पीई से हमें सस्ते में मिलता है वहाँ लगाना चाहिए, और जब वो शेयर बहुत महँगा हो जाता है तब हमें निकल जाना है। अब आप देखोगे तो अब ये गिरते गिरते इसकी जो पीई है वो 91 पे आ गई है, और मैं अभी भी मानता हूं ये स्टॉक बहुत महंगा है, ये अभी भी अपनी जो है 20-25 की पीई पे आएगा, जबकि इसका जो रेट होगा वो पाँच सौ रुपये तक होगा। अभी जो इसका रेट है वो पंद्रह सौ इकहत्तर है। तो आप समझ गए होंगे कैसे हमें प्राइस अर्निंग रेशियो से ये जान सकते हैं कि कोई शेयर महंगा है कि सस्ता है। दोस्तों, हमें एक चीज का ध्यान रखना है, हमें तब पैसा लगाना है जब वो शेयर अपनी एवरेज पीई से नीचे ट्रेड कर रहा हो, और जब उसका पीई एक्सपेंड हो रहा हो, उस एक्सपेंशन फेस में हमें उसमें से पैसा बना के निकल जाना है। हमें लॉन्ग टर्म, जो लॉन्ग टर्म Investment है ना, वो स्कैम है। जब भी हमारा पैसा 10 गुना 20 गुना हो गया, हमें पैसा लेके निकल जाना है, हमें उसके अंदर बने नहीं रहना है, क्योंकि वो शेयर बहुत महंगा हो जाता है, उसके बाद में उसके अंदर करेक्शन आती है। और जो भी शेयर जितना भी वो चला होगा वहां से 75% तक करेक्ट हो जाता है, ये ऐसा मैंने देखा है। अब मैं आपको और एग्जाम्पल देता हूं, अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, ये देखिए ब्राइटकॉम ग्रुप, इसकी एग्जाम्पल लीजिए। दोस्तों, ये जो शेयर है, अगर आप इसका प्राइस का चार्ट देखोगे तो पहले ये शेयर रहता था दो रुपये, चार रुपये, पांच रुपये, फिर एकदम से क्या हुआ, ये शेयर हो गया एक सौ सतारह रुपये का यहाँ पे, फिर गिरते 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 आजकल ये नीचे गिर रहा, गिरते गिरते कहाँ पे आ गया है, चौबीस रुपए पे। तो एक सौ सतारह रुपए का हाई लगा के चौबीस रुपए पे आ गया है। अब देखने वाली बात यह है, क्या यहां पे इसमें पैसा लगाने के लिए इसके अंदर वर्थ थी? अब हम इसकी पीई रेशियो चेक करते हैं। तो जो इसकी एवरेज पीई रहती थी, आप देख सकते हो point four zero, point five zero, point six zero, hardly one की पीई इसकी रहती थी। फिर जब इसका पीई का एक्सपेंशन हुआ तो ये पहुंच गई सत्रह की पीई पे। तो जो बंदा सत्रह की पीई पे पैसा लगा रहा है, जिस स्टॉक की एवरेज पीई वन है, तो क्या वो वर्थ है उसमें? तो नो। अभी भी ये गिरते गिरते जो इसकी पीई है वो 3.6 पे आ गया है, और मेरा ऐसा मानना है अभी भी ये यहां से और आधा हो जाएगा, बारह रुपए दस रुपए इसकी रियल वैल्यू आएगी, तभी इसके अंदर पैसा लगाने के बारे में सोचना चाहिए, तब तक नहीं सोचना चाहिए।
दूसरी कंपनी के बारे में सोचते हैं, अब देखते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। चलिए अब एक जो अच्छी अच्छी कंपनियाँ हैं उनकी एग्जाम्पल देखते हैं हम। ये देखिए डिक्सॉन टेक्नोलॉजी, ये आप देख सकते हो दोस्तों। इस कंपनी का जो शेयर है आप देख सकते हो पिछले पाँच साल में, ये देखिए एवरेज ये जो स्टॉक था ये यहाँ रहता था 400, 500, 600, 300। तो 300, 400, 500 रुपए का जो शेयर था एकदम से भागा और पहुँच गया ये लगभग 5000, 6000 के आसपास। 500 का शेयर जब 6000 का हो गया, मतलब 10 गुना हो गया वो शेयर, तब उसके अंदर क्या यहाँ पे पैसा लगाना बनता था? तो हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए अब जो इसकी पीई है, एवरेज पीई आप देखोगे इसकी 30, 40, 50, 42, 40, तो 40 से 50 के बीच की एवरेज पीई हुआ करती थी, जो कि बढ़ते बढ़ते हो गई एक सौ बयासी की पीई। तो 50 रुपए की चीज जब एक सौ बयासी रुपए पे हो गई तो क्या हम इसमें पैसा लगाना बनता था? बिल्कुल नहीं बनता था। और अभी भी आप देखो गिरते गिरते जो इसकी पीई है वो लगभग 68 पे आ गई है। और मेरा ऐसा मानना है अभी भी ये स्टॉक महँगा है और 40 रुपए की पीई पे ही इसके अंदर 30 से 40 रुपए की जब पीई हो जाएगी प्राइस अर्निंग, तभी इसमें INVESTMENT करने का सोचना चाहिए। अभी भी ये स्टॉक महँगा है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं टाटा इलेक्सी। दोस्तों हर स्टॉक के अंदर एक ऐसा फेस आता है जब उसकी पीई अपने एवरेज से नीचे गिर जाती है, तब उसके अंदर जो बड़े इन्वेस्टर हैं वो उसको अक्यूमुलेट करते हैं और फिर पीई का एक्सपेंशन होता है। देखिए ये देखिए ये स्टॉक है टाटा इलेक्साई। टाटा इलेक्साई आप सब जानते हैं स्टॉक के बारे में। ये देखिए ये जो स्टॉक था एवरेज एक हजार, बारह सौ, नौ सौ, आठ सौ, ये इसकी एवरेज प्राइस थी। फिर एकदम से ऐसा क्या हुआ कि ये स्टॉक चला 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 और ग्यारह हजार का हो गया। मतलब एक हजार वाला स्टॉक दस गुना हो गया ग्यारह एक साल में, एक डेढ़ साल में दस गुना हो गया। तो क्या यहाँ पे ग्यारह हजार पे इसमें INVESTMENT की वर्थ थी? नहीं। अब हम इसको पीई के माध्यम से जानते हैं। ये देखिए दोस्तों जो इसकी एवरेज थी वो तीस, बीस, अठारह, तो ये वो फेस था जबकि ये अपनी एवरेज पीई से नीचे आ गया था। चौदह पंद्रह की जो पीई थी, तब इसमें जो लोगों ने पैसा इसमें लगाया तब इसमें पीई का एक्सपेंशन हुआ, ये आप देख सकते हो। तो क्या 110 की पीई पे, जो कि 20 की पीई थी, क्या 110 की पीई पे पैसा लगाने में वर्थ थी? बिल्कुल नहीं थी।
अब ये जो स्टॉक है गिरते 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 अट्ठावन की पीई पे आ गया है। पर मेरा ऐसा मानना है अभी ये स्टॉक महंगा है, 20 से 30 की पीई जब इस स्टॉक में अभी और आधा हो जाएगा यहाँ से, जब 30 के आसपास आएगी पीई तभी इसमें पैसा लगाने की वर्थ है। अभी ये स्टॉक छः हज़ार छः सौ बासठ रुपये का है, तो तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार रुपये के अंदर जब आएगा तभी इसमें पैसा लगाना चाहिए, अदरवाइज ये जो स्टॉक है ये महंगा है। तो दोस्तों मेरा मेन जो मोटिव था आपको ये बताना था कि कोई भी स्टॉक जब अपनी एवरेज पीई के नीचे मिले तब उसको परचेज करना चाहिए, और जब पी का एक्सपेंशन हो जाए तब हमें उसमें निकल जाना चाहिए। इसके अंदर बने रहने से क्या होता है कि वो स्टॉक 75% तक करेक्ट हो जाता है अपने हाई से और हमें फिर नुकसान हो जाता है। तो दोस्तों ये बातें जो है ना, ये कोई भी नहीं बताता है रिटेल इन्वेस्टर को। तो मेरा ये मानना था कि मैं आपसे शेयर करूं, आपके लिए और भी नई नई वीडियोस लेके आता रहूंगा। तो मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।